जिन्दगी मा अचानप एस्तेई केई हुदो रहे छ जसले तपाईलाई अगारी लियेर जान छ मेरो जिन्दगी मा पनी पछिला केई दिन एस्तेई रहे मलाई निूरो एंड्रोक्राइन ट्यूमर नामको बिरामी भये को छ तरपनी मलाई मेरा नजिक का मानी सरुबाट प्राप्त मायले हौचला दिये को छ इर्फानले दुई साल अगी मात्र आफुला लागे को जंडिस रोक को बारे मा थापाये का थिये रड़ ट्वीटर मारपत यो एसरी सार्जिने करे का थिये इर्फानलाई निूरो एंड्रोक्राइन ट्यूमर भयको थियो आफनो बिरामी को बारे मा थापाये पछी उनी उपचार का लागे लंडन गये का थिये एक बर्षको उपचार पछी मार्च 2009 मा उनी स्वदेश फर्के का थिये गतबर समात्रा इर्फान लंडन मा आपनो उपचार गराये रह फर्के का थिये तेश पछी उनी डक्टर को प्रतच्छे निग्रानी मा थिये आफोलाई क्यांसर लागे को थापाये पछी पनी उनले अंग्रेजी मिडियम नामक्त प्लिम मा अभिनाए गरे का थिये आम वेरी इमोशनल और आउटसाइड आम वेरी हैपी लंडन की कॉलेज की फिलिस देक करो मा भविशेको बारेमा अत्याधीक योजना बनाउने कर्थें तर एसको अर्था नहुने रहे छा जिन्दगीले कस्तलाए कती बेला कहां पुराउचा भन्ने थाई नहुने रहे छा आइंदा भविशेको योजना बनाउना छार दिन छु जिन्दगी र मिरुद्दुको बीजमा मेरो कुने नियंत्रम छाइना मलाई कुने गुनाशोपनी छाइना जीबन प्रती एस प्रती मा कृत ग्याचू उनले भनेका थिये गता सनिबार मात्र इरफान की आमा को मृत्यु भाई को थियो तर लोगडाउन का कारण उनी आफनी आमा को अंतिम ससकार मा पनी साभागी हुना पाये ना साथ जनवरी 1960 मा जन्मिय का इरफान ले 2011 मा पदमस्री सम्मान पाये का थिये यो भारत को 14 सर्वत्च नागरिक सम्मान हो इरफान ले हिंदी फ्लिम का साथ है थुप्रे टीबी सिरियल तथा अंग्रेजी फ्लिम मा पनी अभिनाय गरेका छन तीस फंदा बड़ी हैंदी फ्लिम मा अभिनाय गरेका छन उनले नागी न्यूस 24 नेपाल यूट्यूब चैनल लाइफ सब्स्ट्राइब गन्रोना